Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं जोड़ों की चोटें यानी जॉइंट्स इंजरी, हमारे जोड़ों पर कौन कौन सी चोटें लगती हैं उसके बारे में डिटेल में बता रही हूँ। दोस्तों, इसके पहले मैं जो चोट कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में डिटेल में बताई हूँ पार्ट वन में, एंड पार्ट टू में ऊतकों की समान चोटें, एंड पार्ट थर्ड में हड्डियों की चोटें के बारे में बता चुकी हूँ। उन सब वीडियो को आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो आपके लिए अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। दोस्तों, सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सभी आपके एग्जाम्स में आने वाले टॉपिक्स हैं, तो आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, आपके लिए वेरी हेल्पफुल होगा। दोस्तों, जोड़ों की चोटें यानी जॉइंट्स इंजरी जो हमारे जोड़ों पर लगती है। दोस्तों, एक हड्डी दूसरी हड्डी से जोड़ों पर किसके द्वारा जुड़ती है? जैसा कि आप सबको पता होगा, लिगामेंट्स के द्वारा। जोड़ों की चोटों के अंतर्गत दोस्तों स्प्रेन, स्ट्रेन, फ्रैक्चर भी जोड़ के पास की चोट में होती हैं, जो पेशी, टेंडन, लिगामेंट्स तथा हड्डियों में पाई जाती हैं। बट दोस्तों, सामान्य तौर पर जोड़ की चोटों के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं? Dislocation, Tenosynovitis, Synovitis, Bursitis, ये चार चोटें मुख्य रूप से आपके जोड़ों की चोटों के अंतर्गत आते हैं। तो इन चारों के बारे में आज मैं डिटेल में बताऊंगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं Dislocation की, जिसे संधि भंग या Dislocation कहते हैं। तो Dislocation के संधि हिंदी में संधि भंग, यानी संधि मतलब होता है जोड़, जोड़ भंग यानी जोड़ का भंग हो जाना, हट जाना अपने स्थान से। तो इसमें क्या होता है कि जोड़ की जो हड्डी होती है वो अपनी गुहिका से हट जाती है या बाहर निकल जाती है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। क्या होता है, किस कारण से ऐसा होता है कि उसके कैप्सूल में दरार आने की संभावना बनी रहती है और वह टूट जाता है। यानी जैसे कि हमारा स्केपुला से ह्यूमरस हड्डी जुड़ा हुआ है एक प्याले नुमा आकृति से, जिसमें दरार आ जाने से वह टूट जाता है और वहाँ के लिगामेंट्स, टेंडन्स टूट जाती हैं, जिससे जोड़ की गुहिका जो है कैविटी में आने वाली हड्डी अपनी जगह से खिसक जाती है या हट जाती है, जिससे उसकी लिगामेंट द्वारा क्रिया नहीं हो पाती और जोड़ अव्यवस्थित हो जाता है। चोट लगे जोड़ के पास सूजन दिखाई देने लगती है तथा तीखा दर्द बना रहता है। तो दोस्तों इसका बेस्ट उदाहरण है दोस्तों, ये ज़्यादातर हमारे कंधे यानी शोल्डर Dislocation हो जाता है, कभी-कभी कुल्हे के Dislocation हो जाता है। तो हम कंधे के माध्यम से आपको एग्जाम्पल थ्रू समझाते हैं कि कैसे Dislocation होता है, यानी कि ह्यूमरस हड्डी स्केपुला या कंधे की हड्डी से कैसे खिसक जाता है। तो कंधे का Dislocation जो है, कंधे में जोड़ की गुहिका जो ग्लेनॉइड कैविटी, जो हमारा स्केपुला और ह्यूमरस हड्डी इस जोड़ पे जुड़ता है, उसको ग्लेनॉइड कैविटी बोलते हैं। यहाँ पे दो प्यालेनुमा आकृति, जैसे कि ह्यूमरस हड्डी पर प्यालेनुमा ढक्कन जैसा है और स्केपुला, दोनों एक दूसरे से चिपके रहते हैं लिगामेंट्स के द्वारा। तो एक ग्लेनॉइड कैविटी से ह्यूमरस हड्डी का सिरा बाहर निकल जाता है। तो आगे की ओर बाहर की तरफ ऊपरी बाह की ह्यूमरस हड्डी का गुहिका से बाहर निकल आना, तो जैसे कि कुछ उसमें दरार आती है या लिगामेंट्स टेंडन्स टूट जाते हैं, तो वो वहाँ की जो ग्लेनॉइड कैविटी है, ढक्कन नुमा आकृति है, उससे वो खिसक जाती है या निकल जाती है बाहर। तो यह सामान्य तरह का Dislocation है। दोस्तों कैसे होता है कि कंधे का जोड़ जो शोल्डर गर्डल का बना हुआ होता है, इसमें इस जिसमें स्केपुला और ह्यूमरस हड्डी सम्मिलित रहती है। जोड़ के आसपास के मुलायम ऊतक जिसमें टेंडन, लिगामेंट्स, मांसपेशी, तंत्रिकाएं, रक्तवाहिनियां आती हैं, ये सब टूट जाती हैं, जिससे इसमें Dislocation हो जाता है। वह हमारा ह्यूमरस हड्डी स्केपुला से अपने स्थान से खसक जाती है, यानी अपने स्थान से हट जाती है।
इसी को बोलते हैं शोल्डर Dislocation. Dislocation अर्थात अपने स्थान से हट जाना या खिसक जाना। तो शोल्डर शोल्डर से ह्यूमरस हड्डी उससे अलग हो जाती है या खिसक जाती है। तो ये दो प्रकार का Dislocation होता है शोल्डर Dislocation. कैसे कि Dislocation दो प्रकार का होता है, एक पूर्ण Dislocation यानी कॉम्प्लिकेटेड Dislocation, एक अपूर्ण Dislocation यानी कि इनकॉम्प्लिकेटेड Dislocation.
पूर्ण Dislocation यानी कॉम्प्लिकेटेड Dislocation में क्या होता है कि हड्डी का सिरा गुहिका से पूर्ण रूप से बाहर निकल आता है, जैसा कि चित्र में दिखा रहा है कि हड्डी का सिरा, जो ह्यूमरस हड्डी का सिरा है वो चाहे किसी भी, चाहे हिप का हो चाहे शोल्डर का हो, तो जो हड्डी का सिरा है गुहिका से पूर्ण रूप से बाहर निकल आता है, उसको पूर्ण Dislocation कहते हैं। अपूर्ण Dislocation जो हड्डी का सिरा गुहिका से खिसक जाता है खाली, वो बाहर नहीं निकलता, उसको अपूर्ण Dislocation कहते हैं, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। ये तो था दोस्तों Dislocation. अब बात करते हैं दूसरा Tenosynovitis की। जैसा कि दोस्तों नाम से ही इसमें स्पष्ट हो रहा है कि Tenosynovitis यानी टेंडन और साइनोवियल क्षेत्र, ठीक है। Tenosynovitis यानी टेंडन तथा जोड़ के साइनोवियल क्षेत्र में दर्द, जलन, लालपन तथा सूजन यानी इन्फ्लेमेशन हो रहने लगता है। तो इसके कारण सीधे सीधे चोट, क्या क्यों ऐसा होता है? क्योंकि सीधे सीधे चोटग्रस्त अंग का किसी चीज से टकरा जाना या किसी सतह पर पटक जाना या उस अंग का अधिक प्रयोग या ओवर यूज हो जाना हो जाने से यह क्रिया हो जाती है। यह चोट सबसे अधिक कलाई से संबंधित खेलों में लगती है। तो आपको इसमें ध्यान में रखना होगा कि Tenosynovitis किसमें सबसे ज्यादा लगती है, तो कलाई से संबंधित। दोस्तों शब्दों पर जरूर ध्यान दीजिए, क्योंकि यहाँ पे है Tenosynovitis, तो आप यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर देते समय ये जरूर ध्यान रखिएगा कि Tenosynovitis दिया है तो दोनों शब्द वहां पे जुड़ा रहेगा, कि वो वहां पे रहेगा कि टेंडन तथा जोड़ के साइनोवियल क्षेत्र में दर्द, जलन, लालपन, सूजन को क्या कहते हैं, तो Tenosynovitis. नेक्स्ट है दोस्तों Synovitis. यहाँ पे भी आपको इसके नाम से ही स्पष्ट हो जा रहा है Synovitis यानी केवल साइनोवियल क्षेत्र की बात कर रहा है। दोस्तों आपके मन में होता होगा कि साइनोवियल है क्या। दोस्तों जहाँ पे एक हड्डी दूसरे हड्डी से जोड़ों पर जोड़ती है तो साइनोवियल नाम का उस हमारे ज्वाइंट्स पर, दो हड्डियों के बीच में जो ज्वाइंट्स होता है उसको लिगामेंट्स जुड़ती है, बट वहां पे जो एक तरल पदार्थ होता है जो दोनों हड्डियों को लुब्रिकेट्स प्रदान करता है, उसको खिसने नहीं दे, घिसने नहीं देता है, उसको चलायमान रखता है, गतिशील रखता है, वो पदार्थ होता है साइनोवियल द्रव्य, साइनोवियल फ्लूइड। तो इस साइनोवियल के चलते ही हम हमारा अच्छी सी गति हो पाती है, हमारी हड्डियां मतलब खराब नहीं होती हैं, उसमें घिसाव नहीं होता है, नहीं तो एक दूसरे से टकरा टकरा करके वो घिस जाती। तो इसके लिए साइनोवियल द्रव्य होता है। तो उसी साइन हमारे ज्वाइंट्स के साइनोवियल क्षेत्र की जो चोट होती है उसमें सूजन हो जाती है, जिससे लगातार दर्द बना रहता है। इसी को Synovitis कहते हैं। अगर Tenosynovitis बोलेगा तो टेंडन और जोड़ के साइनोवियल क्षेत्र में दर्द, जलन, सूजन लाल पर बताएगा। सिर्फ Synovitis कहा है तो Synovitis क्षेत्र में साइनोवियल क्षेत्र की चोट में सूजन जलन आता है, जिससे लगातार दर्द बना रहता है। इसको आपको छोटे-छोटे पॉइंट्स को ध्यान में रखना है। यह किसके कारण होता है कि जोड़ से संबंधित अंग का किसी वस्तु से जोर से टकरा जाना या उसका अत्यधिक ओवर यूज हो जाना, अत्यधिक उपयोग हो जाने से ऐसा हो जाता है। किसी चीज़ का आप बार-बार आवश्यकता से अधिक उपयोग करेंगे तो उसमें परेशानी आएगी ही। तो इसमें कार्टिलेजियस, कार्टिलेज जो होता है, जैसे कि कार्टिलेज यानी कि उपास्थि, जैसे कि दो, दोस्तों हमारे जॉइंट्स पर एक गद्देनुमा आकृति होती है। जैसे कि आप अस्थि उपास्थि के बारे में पढ़े होंगे कि अस्थि दो, जो हमारी कंकाल तंत्र दो प्रकार की होती है, एक अस्थि एक उपास्थि, यानी एक बोन एक कार्टिलेज। उपास्थि को इंग्लिश में कार्टिलेज बोलते हैं। तो एक गद्देनुमा आकृति बताता, बनाता है, जिससे एक सपोर्ट मिलता है हड्डियों को। यह हमारे हड्डियों से लचीला होता है, इसमें लचीलापन ज़्यादा होता है। तो इसमें जो जॉइंट्स पर गद्देनुमा आकृति बनाती हैं वो कार्टिलेज होती है। तो इसमें कार्टिलेज भी टुकड़ों में टूट जाती हैं, जो जोड़ को क्रिया करने में व्यवधान पैदा करते हैं, जिससे चोट लगे क्षेत्र में जलन, दर्द, लालपन तथा सूजन रहता है। इसी को कहते हैं Synovitis. नेक्स्ट बात करते हैं Bursitis. ये क्या होता है दोस्तों, इसको आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा। ये जोड़ के पास की चोट है, जैसा कि हम जोड़ के चोट के बारे में बता ही रहे हैं, तो जोड़ के पास की चोट है। अक्सर ये Bursitis जो होता है कंधे, कोहनी, कलाई, कुल्हे, घुटने तथा टखने में ज्यादा लगती है। चल संधि के जोड़ों के पास, ये कहाँ पे लगता है? चल संधि के जोड़े के पास एक ब्रुसा नाम से संबंधित होता है। यह ब्रुसा एक फाइबर कैप्सूल होता है जिसमें साइनोवियल तरल पदार्थ भरा रहता है। उससे ब्रुसा के पास छोटे-छोटे भाग होते हैं, यह भी साइनोवियल तरल पदार्थ से भरे रहते हैं, इसी को ब्रुसा कहते हैं। यह ब्रुसा लिगामेंट और फाइबर्स कैप्सूल के मध्य भी स्थित होते हैं। ठीक है, लिगामेंट्स और फाइबर कैप्सूल जो होते हैं, ये जो मांसपेशी तंतु होते हैं, उन सब के मध्य भी स्थित होते हैं ब्रुसा लिगामेंट। तो इस ब्रुसा नामक लिगामेंट्स में या इस ब्रुसा नामक भाग में दर्द, जलन, लालपन तथा सूजन यानी इन्फ्लेमेशन का होना ही Bursitis कहलाता है। तो आपको इसको ध्यान में रखना है। तो ये कहाँ पे ज़्यादातर लगती है? तो कंधे, कोहनी, कलाई, कुल्हे, घुटने, टखने में ज़्यादा लगती है।
तो दोस्तों ये था आपका जॉइंट्स की चोटें, यानी जोड़ों की चोटें कौन कौन सी है। तो इसके अंतर्गत मैंने Dislocation, Tenosynovitis, Synovitis, Bursitis इसके बारे में बताया। दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एंड दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक वीडियो पहुंच सके, मुझे मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो भी लगातार लाती रहूं। दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक में आप होगा, यानी कि पांचवा वीडियो में, पांचवें पार्ट में चोटों की अवधि के आधार पर चोटें कितने प्रकार की होती हैं, उसके बाद जो और चोटें बचे हुए हैं ओवर यूज चोटों में, जैसे एचिलिस हो गया, एंटीरियर, एंटीरियर लेग पेन हो गया, क्रैम्प हो गया, मसल्स पुल हो गया, ग्रोइन पुल हो गया, एंड जो भी बचे हुए हैं स्टिच हो गया, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है एग्जाम्स के लिए, उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो होगा। और जो भी टॉपिक्स बचे हुए हैं वो सब स्टेप बाय स्टेप आते रहेंगे। बस आप मेरे चैनल पे बने रहिए एंड कंटिन्यू वीडियो वॉच करते रहिए और अपनी तैयारी को बेहतर बनाते रहिए दोस्तों। तो दोस्तों जो भी इसमें कमियां होंगी और जैसा भी आपको वीडियो लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एंड दोस्तों चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।